आप लोगों को स्क्रीन के सामने एक पिक्चर, एक फोटो दिखाई दे रही है और मुझे लगता है देश की राजनीति की जब भी बात होती है तो हम लोग इन्हें छोड़ दें, ऐसा संभव ही नहीं है। कांशीराम के बारे में बात हमें करनी चाहिए। और आप देखिए कि मायावती की जो राजनीतिक है ये कांशीराम की ही विरासत चला रही है। और आप देखिए कि पंजाब से कांशीराम उत्तर प्रदेश आते हैं और उत्तर प्रदेश की राजनीति में एक महत्वपूर्ण स्थान हासिल करते हैं। आप देखिए कांशीराम के बाद जाने के बाद बीएसपी की, बहुजन समाज पार्टी की क्या हालत हुई, आप सभी लोग वाकिफ हैं। और आपको मालूम होगा कि हर साल 15 मार्च को इनकी जयंती मनाई जाती है। चलिए तो आज हम लोग इनके बारे में बात कर लेते हैं, एक सामान्य परिचय देख लेंगे, इनका एक राजनीतिक क्या विरासत रही है, किस तरह से राजनीतिक यात्रा रही है, उस पर भी बात कर लेंगे। और भी इनके बारे में महत्वपूर्ण पॉइंट हैं, उन्हें भी देख लेंगे। और किन बातों से इन्हें दलित चेहरा बनाया, दलित राजनीति राजनीति का एक योद्धा रहे, इस पर भी हम लोग बात करेंगे। पहले आप लोग देख लीजिए, आपके सामने एक map है, दिखाई दे रहा है। और आप देखिए इनका पंजाब से संबंध था, लेकिन उत्तर प्रदेश आकर ये राजनीति करते हैं। और आप देखते हैं कि एक पंजाब में भी खासी इनका वोट बैंक रहा है। और वैसे उत्तर प्रदेश के बारे में एक और बात बता देता हूं आपको, उत्तर प्रदेश राजनीति की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण माना जाता है, क्योंकि माना जा, ऐसा माना जाता है कि जो दिल्ली की गद्दी होती है ना, इसका रास्ता लखनऊ से होकर जाता है। क्योंकि आप देखेंगे विधानसभा में 403 सीटें हैं, विधान परिषद में 100 सीटें हैं, राज्यसभा में 31 सीटें हैं, लोकसभा में 80 सीटें हैं। अगर सभी राज्यों की तुलना करें तो सबसे ज्यादा फिर चाहे विधानसभा हो, विधान परिषद हो, लोकसभा हो, राज्यसभा हो, सभी में ज्यादा सीटें हैं इसमें। और इसीलिए आप देखिए उत्तर प्रदेश राजनीति की दृष्टि से महत्वपूर्ण रहता है। और देखिए सभी राजनीतिक पार्टियों की जो भी राजनेता हैं, इनकी निगाहें उत्तर प्रदेश पर ही रहते हैं। और जिसने उत्तर प्रदेश को जीत लिया, आप सोचिए कि आधा उसने लोकसभा और आधा प्रधानमंत्री बनने का रास्ता कवर कर लेता है। आप देखिए हमारे वर्तमान प्रधानमंत्री को, मोदी साहब को, बनारस से चुनकर आते हैं और अधिकांश अधिकांश प्रधानमंत्री आपके उत्तर प्रदेश से ही निकल के आए हुए हैं। ये अलग बात है कि आप लोग देखिए कि वो मायावती दिख रही होंगे आपको, ये अलग बात है कि उत्तर प्रदेश की क्या हालत है आप सभी लोग। अगर हम लोग देखिए इनके नाम की बात करें तो कांशीराम इनका नाम, इनके जन्म की अगर हम लोग बात करें तो इनका जन्म होता है कब? इनका जन्म हुआ था 15 मार्च 1934 को, 15 मार्च 1934 को रूपनगर जिला पंजाब में इनका जन्म होता है, रूपनगर पंजाब में। और इनके पिता की बात करें तो श्री हरि सिंह इनके पिता का नाम, श्रीमतर श्रीमती बिशन कौर इनकी माता का नाम था। और और आप देखेंगे इनकी शिक्षा की बात करें तो सरकारी कॉलेज विश्वविद्यालय, सरकारी कॉलेज रोपड़ से ये अपनी शिक्षा लेते हैं। परिवार के सदस्यों में बात करें तो स्वर्ण कौर, दलबीर सिंह कौर, कुलवंत कौर और गुरुचरण कौर, हरवंत कौर इनके परिवार के सदस्य रहे हैं। और राजनीतिक पार्टी की बात करें तो आप सभी जानते हैं कि बहुजन समाजवादी पार्टी इनकी पार्टी रही है। और 9 अक्टूबर 2006 में इनकी नई दिल्ली में डेथ हो गई थी। तो कांशीराम भारत के ऐतिहासिक पटल के एक ऐसे समाज सुधारक जिन्होंने अतीत की वर्ण व्यवस्था से उद्वेलित होकर वर्तमान भारत में स्वयं को दलितों के हिमचिंतकों के, के रूप में अपने आप को प्रस्तुत किया। भारत राष्ट्र में ब्रिटिश शासन से मिली आज़ादी के बाद पूर्व दोनों में से ही समाज के अनगिनत समाज सुधारकों ने भारत के दलितों का उद्धार बीड़ा हुआ है। उन्हीं में से एक महत्वपूर्ण नाम रहा है माननीय कांशीराम का। और आप सोचिए कि आज़ादी के पहले आप लोगों ने पढ़ा है महिलाओं के साथ क्या भेदभाव था और दलितों के साथ किस तरह का भेदभाव किया जाता था। आज़ादी के आप सोचिए इतने सालों बाद अगर दलितों से अपने कई घटनाएं आती रहती हैं कि वहाँ भेदभाव, घोड़े पे नहीं चढ़ने दिया, तो इस तरह का आप देखिए उस समय क्या रहा होगा। अगर हम लोग इनके परिवार की बात करें तो कांशीराम का जन्म आपको बता चुका हूं कि रोपड़ पंजाब में होता है और ये बैचलर ऑफ साइंस बीएससी की उपाधि अर्जित की इन्होंने। और उन्नीस सौ अंठावन में आप देखेंगे Kanshiram defence research and development organisation DRDO विभाग में सहायक वैज्ञानिक के पद पर नियुक्त होते हैं। और दलित नेता के बारे में बात करें तो हम देखिए कांशीराम जी समाज में दलितों के प्रति किए गए अत्याचारों से काफी आहत रहे थे और इसी कड़ी को बढ़ाते हुए सन 1965 में बी आर अंबेडकर के जन्म दिवस पर अवकाश के रद्द करने के कारण का विरोध किया था और कांशीराम बी आर अंबेडकर के जीवन से काफी प्रभावित थे और इसी कारण उन्होंने अपनी नौकरी छोड़ दी और अपने अंतर्वर्ण आवाज पर अमल करते हुए पीड़ित दलितों के उत्थान का बीड़ा उठाया। उन्होंने भारत के जातिवाद के बारे में रिसर्च की और उसके बाद उसके बाद अपना पूरा जीवन दलितों की सेवा में कर दिया। और याद रखिए दलित वो दलित नेता थे जिनके साथ इनके साथ भेदभाव हुआ, ये जमीनी हकीकत से वाकिफ थे और उन्होंने दलितों दलित हितों की रक्षा करने के लिए कदम बढ़ाना शुरू किए और इसी कड़ी में एक सरकार सहकारी के साथ मिलजुल कर अनुसूचित जाति, पिछड़ी जाति और अलग अलग जाति के कल्याण के लिए एक संस्था की स्थापना की जिसका नाम backward and minority communities employee federation नाम रखा गया था। इसका पहला कार, कार्यालय डिप में 1976 में खुला गया था। उन्होंने बौद्धिस्ट रिसर्च सेंटर की भी स्थापना की थी। किसने? कांशीराम ने। अगर हम लोग राजनीति में प्रवेश की बात करें इनकी तो आप देखेंगे माननीय कांशीराम जी ने दलितों के हितों के लिए बहुत सारे आंदोलन और पदयात्रा की और उन्नीस सौ चौरासी में बामसेफ के नाम से समानांतर दलित शोषित समाज संघर्ष समिति की का गठन भी किया था। उन्होंने भारत सरकार उनकी नीतियों के विरोध के लिए उन्नीस सौ चौरासी में एक राजनीतिक पार्टी का गठन किया था जिसका नाम बहुजन समाज पार्टी है, बीएसपी के नाम से जानते हैं, जिसको आज वर्तमान में मायावती जी द्वारा संचालित किया जा रहा है।
अगर हम लोग कांशीराम के द्वारा लिखी गई पत्रिकाओं की बात करें तो अनटचेबल इंडिया अंग्रेजी में थी, ऑपरेस्ड इंडिया अंग्रेजी में, बामसेफ बुलेटिन अंग्रेजी में, बहुजन संगठन संगठनक ये हिंदी में, बहुजन नायक मराठी और बंगला में, श्रमिक साहित्य, शोषित साहित्य, दलित आर्थिक उद्यान, इकोनॉमिक अपर अपरसर्ज और बहुजन टाइम्स दैनिक, बहुजन एकता। और याद रखिए उस समय जो भी पार्टी बनी उनका अपना एक तरह से सोचिए समाज के कल्याण के लिए काम रहता था, उद्देश्य रहता था, कर्तव्य रहता था, वो नेता समाज के लिए कुछ भी कर सकते थे। आज के नेताओं के बारे में मैं ऐसा नहीं मानता हूं। आज के नेता अपना देखिए अपने आप तक समट समट कर रह गए, अपने परिवार तक ही देखते रहते। कांशीराम जी पहले ऐसे व्यक्ति थे जिन्होंने शोषित समाज के निष्क्रिय रहे राजनीतिक चेतना को जागृत किया और बाबा साहब ने संविधान के माध्यम से शोषित समाज के लिए विकास के लिए दरवाजे खोल खोल दिए थे। लेकिन इस विकास रूपी दरवाजे पर के पार पहुंचने पहुंचाने का कार्य मानवर कांशीराम जी ने किया। बाबा साहब दलितों को मनोबल प्रा, प्राप्त करने का आह्वान किया करते थे। काशी जी ने कांशीराम ने मनोबल समाज को मनोबल प्राप्त करने के लिए मजबूर किया। कांशीराम जी उन महापुरुषों में से हैं जिन्होंने व्यक्तिगत स्वार्थ की जगह समाज के लिए कार्य किया और अपनी मां की को लिखी चिट्ठी में मानवर कांशीराम जी ने शोषित समाज को ही अपना परिवार बताया। वर्तमान समाज में कांशीराम जी जैसे महापुरुषों का महापुरुषों की अत्यंत आवश्यकता है। और अंतिम समय की बात करें तो आप सभी जानते हैं कि जो दलितों के हितों के चिंतक थे ये महान सुधारक, ये उन्नीस सौ पंचानवे में इन्हें दिल का दौरा पड़ता है। 2003 में ब्रेन हेमरेज हुआ। इसके बाद जीवन संघर्ष की परिभाषा सिखाने सिखाने वाले इस महान व्यक्तित्व ने 9 अक्टूबर 2006 को इस दुनिया से विदा ले ली, यानी कि 2006 में इनकी डेथ हो जाती है। अब हम लोग उन बातों पर ध्यान दे लेते हैं जिन वजह से आप देखिए कांशीराम को समाज एक तरह से दलित समाज का चेहरा बनाया था। तो इसमें अगर आप देखें तो बहुजन समाज पार्टी यानी कि बीएसपी के संस्थापक कांशीराम भले ही डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की तरह चिंतक और बुद्धिजीवी ना हो, लेकिन इस इस बा, बारे में कई तर्क दिए जा सकते हैं। कैसे अंबेडकर के बारे में कांशीराम ही थे जिन्होंने भारतीय राजनीति में समाज में एक बड़ी परिवर्तन लाने वाली भूमिका निभाई। बेशक अंबेडकर ने एक शानदार संविधान के जरिए इस परिवर्तन का ब्लू प्रिंट पेश किया, लेकिन कांशीराम थे इसे राजनीति के धरातल पर उतारा। कांशीराम का जन्म आप सभी जानते हैं कि पंजाब के एक दलित परिवार में हुआ। उन्होंने बीएससी की पढ़ाई करने के बाद क्लास वन अधिकारी की सरकारी नौकरी की। आज़ादी के बाद से ही आरक्षण होने के कारण सरकारी सेवा में दलित कर्मचारियों की संस्था होती थी और कांशीराम ने दलितों से जुड़े सवाल और अंबेडकर जयंती के दिन अवकाश घोषित करने की मांग उठाई थी। उन्नीस सौ इक्यासी में उन्होंने दलित शोषित समाज संघर्ष समिति बढ़ाई, जिसे डी एस फोर की स्थापना की थी। उन्नीस सौ बयासी में उन्होंने द चमचा ए, चमचा एज लिखा, जिन्हें जिसमें उन्होंने इन उन दल नेताओं की आलोचना की जो कांग्रेस जैसी परंपरागत मुख्यधारा की पार्टी के लिए काम करते थे।
उन्नीस सौ तिरासी में डी एस फोर ने एक साइकिल रैली का आयोजन कर अपनी ताकत दिखाई थी। इस रैली में तीन लाख लोगों ने हिस्सा लिया था। और मुझे एक और बात समझ में नहीं आती है, आप सोचिए कि आज के समय के जो भी दलित नेता हों या किसी पिछड़ी जाति के नेता हों या सामान्य जाति के नेता हों, आप कोई भी समाज के नेता को उठा के दे लीजिए, उस समाज की स्थिति वही है। लेकिन आप सोचिए कि वो नेता कहाँ से कहाँ पहुंच चुके हैं। मैं कभी गायों को देखता हूँ रोड पर चलते हुए, गिरते हुए, और बहुत बुरी स्थिति में देखता हूँ। कभी गौशाला जाकर देखिए आप लोग, तो ऐसा लगता है कि देखिए राजनीतिक दलितों, गरीबी पर या गाय पर राजनीति करने वाले कहाँ पहुंच गए, लेकिन गायों की स्थिति आज भी वही बुरी की स्थिति है। उन्नीस सौ चौरासी में आप देखेंगे उन्होंने बी एस पी की स्थापना की। तब कांशीराम पूरी तरह से एक पूर्णकालिक राजनीतिक सामाजिक कार्यकर्ता बन गए थे। उन्होंने तब कहा था कि अंबेडकर किताबें इकट्ठा करते थे, लेकिन मैं लोगों को इकट्ठा करता हूं। उन्होंने तब मौजूदा पार्टियों में दलितों की जगह की पड़ताल की और बाद में अपनी अलग पार्टी खड़ा करने की जरूरत महसूस की। और वो एक चिंतक भी थे और जमीनी कार्यकर्ता भी थे, जमीन से जुड़े हुए थे। बहुत कम समय में आप देखेंगे बीएसपी ने उत्तर प्रदेश की राजनीति में अपनी एक अलग छाप छोड़ी, क्योंकि आपको एक अच्छी खासी जनसंख्या देखने को मिल जाएगी दलितों की उत्तर प्रदेश में। और उत्तर भारत की राजनीति में गैर ब्राह्मणवाद की शब्दावली बीएसपी ही प्रचलन में लाई। हालांकि मंडल दौर की पार्टियां भी सवर्ण जातियों के वर्चस्व के खिलाफ थी। दक्षिण भारत में यह पहले से ही शुरू हो चुका था। कांशीराम का मानना था कि अपने हक के लिए लड़ना होगा और उसके लिए गिड़गिड़ाने से बात नहीं माने बनती है। कांशीराम मायावती के मार्गदर्शक थे। मायावती ने कांशीराम की, की राजनीति को आगे बढ़ाया, बसपा को राजनीति में एक ताकत के रूप में खड़ा किया। लेकिन मायावती कांशीराम की तरह कभी भी एक राजनीतिक चिंतक नहीं रही हैं। कांशीराम 2006 में मृत्यु से करीब तीन साल पहले ही एक्टिव नहीं थे अपनी पार्टी में। कांशीराम की डेथ के बाद एक दशक में एक बार फिर संभावना जताई जा रही है कि अगले साल होने वाले जो विधानसभा चुनाव थे उसमें आप देखिए कि मायावती अच्छा प्रदर्शन करती हैं, लेकिन क्या हाल है आप सभी जानते हैं। फिर भी इस बात को लेकर सवाल उठ रहे हैं कि मायावती जिस तरह से ठाठ में रहती हैं उसे देखकर कांशीराम कितना खुश होते हैं। जिस दौर में कांशीराम की विरासत मायावती के हाथों में आ रही थी, उस दौर में मायावती पर भ्रष्टाचार के आरोप भी लगे थे। हालांकि बीएसपी इन सभी आरोपों को निराधार बताती है। इस बात का जवाब हमें भी कभी नहीं मिल पाएगा, क्योंकि अपनी बीमारी की और मौत के कई साल पहले ही कांशीराम ने मायावती को ही अपना राजनीतिक प्रतिनिधित्व क्यों चुन लिया था। खैर, इसमें उत्तर प्रदेश में दलित दलितों को मजबूत बनाया ही और साथ ही साथ दूसरे राज्यों में भी वोट शेयर में इजाफा हुआ है। और एक बात और आपको बता दूं, देखिए क्या बताना है, ये बता दूं कि ये मायावती, अब सोचिए 2006 के बाद इनकी डेथ होती है और मायावती के काम एक तरह से बीएसपी की कमान मायावती के हाथों में आती है। फिर आप सोचिए कि मायावती कांशीराम की जो विचारधारा थी, मुझे लगता है कि उससे हटना शुरू किया इन्होंने। और आज आप देखिए, आज उत्तर प्रदेश में बीएसपी की क्या हालत हो चुकी है, कहाँ देख रहे हैं आप लोग बीएसपी को, समझ रहे हैं आप लोग? तो ये हाल है। किसी भी पार्टी को उठा के देख लीजिए, मुझे लगता है कि आजकल वो जिस विचारधारा की बात करते हैं उस विचारधारा से उनका दूर दूर तक कोई लेना देना नहीं होता। तो खैर हाल आप लोग कांशीराम के बारे में याद रखिए, बाकी तो क्या है क्या नहीं है ये तो चलता ही रहेगा।